राहोन होगी जी चले लंच का टेम हो गया काम अख़तम करते ही उपर सूरज की तरब देखो सर पर आ गया सूरज मेरे हिसाब के बारा बच कहने होंगी अरे मोदे जी आप इन मजदूरों के ठेकेदार होकर ऐसी बात करते हो अरे आज तुँवा तुम काम पर पाँच मिनट देर से आयाते तो इदर भी पांच मिनट देर से काम को छोड़ो मेरा नुक्तान क्यों कर रहा है मेरे इस प्याज की खेती में खर्पतबार बहुत है रुपाई एच्छी तरीके से करो देखो अमिस्ता जी अगर ऐसी तरीके की बाते करोगे तो मैं सुनू से लेकर चलूँगा अगर आज हम पांच मिनिट काम पर देर से आईते तो कल तक मिनिट पहले भी तू आईते तो हम सब लोग आपकी प्याज की खेती में अच्छी तरीके से काम कर रहे हैं और दोगे तो फिर किसके खेत में काम करोगे ये बताओ फिर मंसूरी काम मिलेगी ओजी जी राजलास सिंग जी कात करवाने को गयरेते अपने खेत में ये तो आपको माने नी है उन्होंने भी तस्वी का खेत में प्याज की फसल लगाई है और उनसी फसल में खरपक बार भी कम है कम मेहनत करना पड़ेगी कल से उनी के काम पर चलेंगे ये अमिस्ता जी तो बिल्कुल पास में खड़े होकर काम कर बाते है ये बात तुझे बिल्कुल अच्छी नियुक्ती है अगर योगी जी ऐसी बात है तो सामकुर राजला सिंजी से बात करो उनके खेत पर काम पर चलेंगे अरे मोधी जी योगी जी राहूल क्या कुप चुप बाते कर रहे हो अलके-अलके बताओ मुझे भी तो बताओ अरे अमिस्ता जी बाते क्या कर रहे हैं इसलिए अमिस्ता जी आपके यह प्याज की खेती का खोड़कर राजनाश सिंग जी के खेत में काम करेंगे अरे पैजी बात करते हो तुम सब लोग ऐसा गरो मोजी जी तल से तुम जितने कैम आओ काम पर और जितने कैम काम को छोड़ो मैं कुछ नहीं कहूंगा और आपके पास काम करते वक्त खराबी नहीं होंगा लेकिन मेरे याँ काम छोड़कर मच जाओ और विडियों को लाइकर करते हैं